Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। अब तो आपको गुड न्यूज़ भी मिल गई है कि डेट आ गई है ऑफिशियली पेपर की, है ना। तो अब तो धीरे धीरे सभी की आ जाएगी, जिसने जैसे जैसे फॉर्म डाला होगा वैसे ही वैसे उसकी डेट आ जाएगी एग्जाम की। अगर आपने स्टार्टिंग में डाला है तो स्टार्टिंग में आएगी और लास्ट में डाला है तो लास्ट में आ जाएगी, ठीक है। लेकिन आनी तो सभी की ही है, ठीक है। जिनकी लेट आ रही है उन्हें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है, जिनकी जिनका एग्जाम पहले ही दिन है उन्हें थोड़ा सा ज़्यादा डर लगता है कि भाई पता नहीं कैसा पेपर आएगा, और जो बाद वाले होते हैं उन्हें थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि हाँ चलो ये आ रहा है। एनालिसिस तो एनालिसिस से पता चल जाता है। सारे एनालिसिस कराऊंगी मैं, आप कंटिन्यूटी बनाए रखें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। आप अपना पेपर चेक कर सकें कि हाँ क्या मेरा रिजल्ट रहा, ठीक है। जब आंसर की आएगी तब भी हम चेक करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो आज हम करने वाले हैं हिंदी की पेडागोजी। हम डे बाय डे ऐसे ही कर रहे हैं, सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चंस कर रहे हैं, क्योंकि थ्योरी तो हम कंप्लीट कर चुके हैं और मैराथन भी कर चुके हैं। एक बार एक रिवीजन सेशन और ले लूंगी मैं सारे सब्जेक्ट का, वन शॉट रिवीजन, ठीक है। सभी को एक बार रिवाइज कर लेंगे दोबारा से, जिससे आपकी तैयारी और अच्छी हो जाएगी। बाकी खुद से प्रैक्टिस करते रहिए जितना ज़्यादा हो सके, ठीक है। और देखो सबसे बड़ी बात है, आप बहुत कम टाइम बचा है। अब अगर आपने अब तक बुक से प्रैक्टिस की है तो अब कंप्यूटर पे या लैपटॉप पे ही प्रैक्टिस करें, ठीक है, जिससे आपका हाथ बैठ जाएगा अच्छे से, फिर वहाँ आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि वहाँ आंखों में भी दर्द हो जाता है और जिसने पहले से कभी लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं चलाया है वहाँ जाके फिर दिक्कतें होती हैं, ठीक है। तो एक बात ये हुई, आज हम कर रहे हैं हिंदी की पेडागोजी, बताइएगा क्वेश्चंस के आंसर, ठीक है। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। बताइए, बहुभाषिकता हमारे मस्तिष्क को सकारात्मक रूप से प्रभावित करती है, ठीक है भाई, अच्छी बात है, क्लास में बहुभाषा होनी चाहिए, हमारा कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है, हमारे दिमाग का भी विकास होता है, ठीक है, और नई नई भाषा सीखने को मिलती है और हमारे संज्ञानात्मक कौशलों को समृद्ध करती है, ठीक है। द्विभाषावाद का यह परिप्रेक्ष्य बीसवीं शताब्दी के अधिकांश समय के दौरान द्विभाषा के प्रति विकसित दृष्टिकोण से सर्वथा भिन्न है। शुरुआती दौर में दूसरी भाषा को किस रूप में जाना जाता था, यानी स्टार्टिंग में अगर प्राइमरी में दूसरी भाषा थी तो उसे किस तरह से देखा जाता था या आज भी देखा जाता है। भाई हम पढ़ते आ रहे हैं पेडागोजी में कि बच्चे के शुरुआती दिनों में या फिर प्राइमरी में हमें क्या करना चाहिए, मातृभाषा में पढ़ाना चाहिए, है ना। लेकिन अगर शुरुआती दौर में दूसरी भाषा है तो उसे किस तरह से देखा जाएगा, बताइए। ए ऑप्शन है एक प्रेरणात्मक घटक के रूप में, कि एक प्रेरणात्मक घटक के रूप में देखा जाएगा, पॉजिटिव की तरह देखा जाएगा, या फिर हस्तक्षेप बाधा के रूप में देखा जाएगा, या फिर एक खुशनुमा संयोग के रूप में देखा जाएगा, या फिर जीवन में असफलताओं के कारक के रूप में देखा जाएगा। देखो भाई, कोई ऐसा नहीं है कि अगर आप सेकंड लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं तो असफलता ही मिलेगी जीवन में, ये असफलता का कारक बन जाएगा, ये तो कोई पॉइंट नहीं हुआ। लेकिन अगर दूसरी भाषा में पढ़ा रहे हैं तो प्रेरणात्मक तो होगा नहीं भाई, बच्चे को दिक्कत ही आएंगी। स्टार्टिंग में बच्चे को कैसे पढ़ाना चाहिए, उसकी मातृभाषा में या उसकी घर की भाषा में रिलेट करके पढ़ाना चाहिए, है ना। एक खुशनुमा संयोग भी नहीं बनेगा, ये क्या बनेगा, एक हस्तक्षेप बाधा के रूप में काम करेगा। कैसे, एक बाधा के रूप में, बाधा तो आएगी, रुकावट आएगी, बच्चों को दिक्कत होगी अगर दूसरी भाषा में पढ़ रहे हैं, है ना। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर टू, भाषा शिक्षा में रचनात्मकता से क्या तात्पर्य है? रचनात्मकता का मतलब है क्रिएटिविटी। आज पेन गड़बड़ कर रहा है, क्रिएटिविटी, ठीक है। बताइए भाषा शिक्षा में यानी लैंग्वेज एजुकेशन में क्या है, रचनात्मकता से क्या तात्पर्य है, क्रिएटिविटी का क्या मतलब है, बताइए। ऐसी कक्षाई गतिविधि जो नवाचारी है, जिसमें बहुत कुछ सीख, बहुत कुछ करने की संभावना है, यानी ऐसी क्लास हो जहां एक्टिविटीज करे बच्चा और क्या है, कुछ इनोवेट करे, कुछ नोवल आइडियाज प्रेजेंट करे, ओपन एंडेड एक्सप्लोरेशन करे, ठीक है, कुछ नया करने की सोचे, या कुछ नया करने के लिए असंबद्ध घटकों को एक साथ लाना, कुछ इरेलीवेंट या अनरिलेटेड से एलिमेंट एक साथ ले आना, या फिर शिक्षण की नवीन विधियों का प्रयोग करने वाली कक्षाई गतिविधि, नए मेथड्स यूज कर दें तो रचनात्मकता होगी, या फिर कक्षा में ऐसी सामग्री जिसके माध्यम से संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण का प्रयोग संभव है, ऐसी सामग्री लाएं जिससे कि कम्युनिकेशन हो तो क्रिएटिविटी होगी। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन अच्छा होगा। देखो क्रिएटिविटी का क्या मतलब होता है, कुछ नया क्रिया, कुछ नया करना, कुछ क्रिएट करना, कुछ इनोवेट करना। बच्चा क्या है, अपनी थिंकिंग लगाएगा, डाइवर्जेंट थिंकिंग लगाएगा, कुछ खुला सोचेगा, है ना, जब तो कुछ नया करने की कोशिश करेगा, है ना, नहीं तो सभी के साथ चल रहे हैं, सब चल रहे हैं, है ना। क्रिएटिविटी का मतलब है कुछ नया, कुछ अलग, यूनिक, ठीक है। तो क्या है, ऐसी कक्षा गतिविधि जो नवाचारी है। फर्स्ट ही ऑप्शन हमारा इतना अच्छा है जिसमें बहुत कुछ करने की संभावना है, बच्चा कुछ कर रहा है, कुछ क्रिएट कर रहा है, ठीक है, कुछ नया कर रहा है, नोवल कर रहा है, कुछ इनोवेट कर रहा है, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे बेस्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर थ्री बताइए। मेरी कक्षा में सदफ नाम का एक विद्यार्थी है, ठीक है, उसने कहीं से अच्छा और हूँ जैसे शब्द सुने, अच्छा हूँ ऐसे करते हैं ना, ऐसे शब्द उसने सुने और उनके बारे में जानना चाहती है, ठीक है। मैडम से कह रही है कि ऐसे वर्ड मैंने सुने हैं, उनके बारे में बताइए। पाठ्यक्रम की पुस्तक में इसके बारे में कोई व्याख्या नहीं है, बुक में कोई व्याख्या नहीं है, मुझे क्या करना चाहिए बताओ।
ऐसे मित्र को बुलाना चाहिए जो अच्छी तरह से हिंदी बोल लेती हो, ऐसे फ्रेंड को बुलाएं जो हिंदी बोल लेती है, जो ये समझा दे कि बच्चा हूँ जैसे शब्दों का क्या मतलब होता है। या फिर बोली जाने वाली भाषा के प्रमाणिक प्रयोग के उदाहरण ढूंढने चाहिए कि जहां जहां ये प्रयोग हो रही है सत्यता देखनी चाहिए, उसके उदाहरण और ढूंढने चाहिए जिससे उस भाषा के बारे में पता चले। या फिर व्याकरण की पुस्तक में इस तरह के प्रयोग को ढूंढना चाहिए, यानी ग्रामर की बुक ले और उसमें से ढूंढने लग जाओ। या फिर शब्दकोश देखना चाहिए, यानी वोकैब देखें, डिक्शनरी उठा के देखें। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा? भाई जहां बच्चा प्रयोग कर रहा है, प्रमाणित हो रही है कोई भी भाषा, देख रहे हैं उसकी सत्यता को देख रहे हैं, उदाहरण देख रहे हैं, तो वही ऑप्शन हमारा बेस्ट होगा कि बोले जाने वाली जो भाषा है ना उसके प्रमाणिक प्रयोग के उदाहरण ढूंढने चाहिए, ठीक है, उसकी सत्यता ढूंढनी चाहिए, ठीक है, कि भाई और भी तो देखें और कैसे कैसे उदाहरण है इसके और कैसे कैसे बोली जाती है। तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर बताइए निम्नलिखित में से कौन सा व्याकरण के पाठ का चरण नहीं है? कौन सा एक ग्रामर लेसन का कौन सा एक चरण नहीं है, ठीक है, कौन सा एक पार्ट नहीं है, बताइए। विद्यार्थी उस पठन सामग्री को पढ़ते या सुनते हैं जिसमें लक्ष्य शब्द या उसकी आकृति है। व्याकरण के पाठ में भाई टारगेट भाषा में क्या है, उसे पढ़ते हैं सुनते हैं जिसमें लक्ष्य शब्द या उसकी आकृति है, ठीक है। विद्यार्थी पठन सामग्री के लक्ष्य शब्द या वाक्यांश चिन्हित करते हैं व्याकरण की बुक मतलब ग्रामर की बुक में, ग्रामर के चैप्टर में। अध्यापक व्याकरण के बिंदुओं के अभ्यास के लिए नियमित और स्वच्छंद परिवेश देती है, यानी ऐसा एनवायरनमेंट देती है। भाषा एक पठन सामग्री के माध्यम से प्रस्तुत की जाती है जिसका विद्यार्थी अभ्यास या ड्रिल कर सके। बताइए तो कौन सा एक ऑप्शन नहीं होगा, कौन सा एक गलत है? तो यही इसका चरण नहीं है कि भाषा एक पठन सामग्री के माध्यम से प्रस्तुत की जाती है, कि बस एक ही माध्यम से प्रस्तुत की जाइए की जाती है जिसका विद्यार्थी क्या कर सके, ड्रिल कर सके, जिसे क्या है रट सके, रट के याद कर सके, याद कर सके, ठीक है। तो यही ऑप्शन हमारा गलत होगा, यानी सही होगा, नहीं पूछा है ना तो सही हमारा फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर फाइव। नोम चॉम्स्की के इस वाक्य पर ध्यान दीजिए। ये वाक्य है, यहाँ से स्टार्ट है, रंग हरित हरे विचार शांतिपूर्वक सोते हैं, ठीक है। ये इनका वाक्य है, इनकी बुक में दिया गया है एक, कि रंग हरित हरे विचार शांतिपूर्वक सोते हैं। यह किस यह किस तरह के वाक्य का उदाहरण है, कैसा वाक्य है ये बताइए। ए ऑप्शन है व्याकरणिक दृष्टि से सही है पर पसंद नापसंद व्यक्त करता है, कि भाई व्याकरण की दृष्टि से तो चलो ये सही है मान लिया, लेकिन पसंद नापसंद व्यक्त करता है, ये कुछ अटपटा लग रहा है। व्याकरण दृष्टि से सही बनावट है पर अर्थ की दृष्टि से सही नहीं है, है ठीक लग रहा है। शब्दों के प्रयोग की दृष्टि से सही है पर ध्वनियात्मक रूप से गलत है, यानी इसकी ध्वनि गलत सुनाई दे रही है, शब्दों के प्रयोग की दृष्टि से तो ठीक है।
या फिर व्याकरण मूलक है पर तार्किकता की दृष्टि से सही नहीं है। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा। भाई रंग हरित हरे विचार शांतिपूर्वक सोते हैं, यानी एक तरह से व्याकरणिक दृष्टि से तो ठीक है, लेकिन क्या है अर्थ की दृष्टि से सही नहीं लग रहा है, अर्थ कुछ अटपटा सा लग रहा है कि रंग हरित हरे विचार कैसे सोते हैं शांतिपूर्वक, तो अर्थ सही नहीं लग रहा है, वैसे तो ठीक है। ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा ठीक होगा कि व्याकरण की दृष्टि से सही बनावट है पर अर्थ की दृष्टि से सही नहीं है। ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, परिणामतः, इसलिए, इससे आगे, हालांकि, ये किसके उदाहरण है? यानी जो ये वर्ड्स होते हैं जैसे कि जो शब्दों के बीच में लगते हैं, सेंटेंस को पूरा करते हैं, कंजक्शन जैसे होते हैं, तो ये इन्हें ये किसके उदाहरण होते हैं, क्या बोलते हैं इन्हें? ए ऑप्शन है योजक उपकरण, बी ऑप्शन है संबंधता, योजक उपकरण होता है कोहेसिव डिवाइस, क्या होता है? कोहेसिव डिवाइस। ठीक है, संबंधता क्या होता है? कोहेशन, सिंपली किसी चीज को जोड़ना। शब्द संपदा यानी वोकैब या फिर डिक्शनरी या फिर व्याकरण के क्षेत्र यानी ग्रामर का एरिया, बताइए तो कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा। भाई ये जो शब्द है ना, ये क्या करते हैं, सेंटेंस को पूरा जोड़ने का काम करते हैं। ठीक है, इस तरह के जो भी शब्द होते हैं, बहुत सारे शब्द हैं ऐसे जो वाक्य को जोड़ने का काम करते हैं, जैसे और भी है इसमें, किसी वाक्य में और आता है, मेरा पेन नहीं चल रहा है भाई, लग जा मात्रा नहीं चल रहा, तो ये क्या है, कोहेसिव डिवाइस है। क्या है ये, योजक उपकरण है, जोड़ने का काम करते हैं पूरे सेंटेंस को। ठीक है, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ये क्वेश्चन हर शिफ्ट में रिपीट हुआ है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन, कक्षा में अध्यापक की भाषा के सही उदाहरण की पहचान कीजिए करिए। मतलब क्या है, कक्षा में टीचर कुछ भी बोल रहा है तो उनमें से कौन सा सेंटेंस सही लग रहा है, मतलब देखने में कोई भी अटपटा हमें गलत बोल दे, कुछ भी गलत सेंटेंस बोल दे तो लगता है ग्रामर सही से नहीं बोल रहा है, है ना, सही सेंटेंस यूज नहीं कर रहा है। तो इसमें क्या है, कक्षा के अध्यापक कक्षा में अध्यापक की भाषा के सही उदाहरण का पहचान करिए। ए ऑप्शन है तबु बहुत से मिलकर बातचीत कर रहे थे, कक्षा खुशनुमा। क्या क्या गड़बड़ सी लग रही है। समूह एक के द्वारा समर्थित विचार दिमाग उड़ा देने वाला है। <clears throat> सी ऑप्शन है बोलना बंद करो नहीं तो बाद में तुम पछताओगे, तुम्हारे लिए बोलना अच्छा नहीं है। या फिर कृपया समूह में बैठिए और यह जो चित्र आपको दिया गया है इस पर एक अनुच्छेद लिखिए, यानी कौन सा एक उदाहरण आपको सही लग रहा है, पहचान करिए इसमें से, बताइए।
देखो भाई, ये पढ़ के ठीक लग रहा है कि तब बहुत से मिलकर बातचीत कर रहे थे कक्षा खुशनुमा। देखो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हिंदी ग्रामर भी, इंग्लिश ग्रामर भी, तो जो क्वेश्चन कुछ गड़बड़ होती है ना तो हमें अंदर से आभास होता है कि भाई सेंटेंस में कुछ गड़बड़ है, चाहे हमें उसकी ग्रामर नजर ना आए, उसकी गलती नजर ना आए, लेकिन अंदर से ही लगता है भाई कुछ तो गड़बड़ है सेंटेंस में, है ना। भाई मेरे साथ तो होता है ऐसे ही, सभी के साथ होता होगा। समूह एक के द्वारा समर्थित विचार उड़ा देने वाला है, तो लग रहा है ना गलत। बोलना बंद करो नहीं तो बाद में तुम पछताओगे, तुम्हारे लिए बोलना अच्छा नहीं है। ये कोई तरीका तो है नहीं। ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है कि कृपया समूह में बैठिए और यह जो चित्र आपको दिया गया है इस पर एक अनुच्छेद लिखिए, तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, यही उदाहरण ठीक है। ठीक है भाई, आज मेरी आवाज़ भी नहीं निकल रही है और आंख भी ऐसी हो रही है, नींद भी नहीं आई है रात में। हमारे यहाँ एक डेथ हो गई एक बच्चे की, बस, तो मैं बहुत डरपोक हूँ तो इसलिए मुझे नींद नहीं आई। <laughs> क्वेश्चन नंबर एट, भाषा अर्जन के बारे में क्या सही है बताइए। साइड के गांव मतलब पास के गांव में ही डेथ हुई है और मुझे जब भी मैं आंख बंद करती हूँ तो मेरे सामने वही सीन आ जाता है, तो पूरी रात नींद नहीं आई, दिन में भी कोशिश की है सोने की, सो नहीं पाई। बताइए क्वेश्चन नंबर एट, भाषा अर्जन के बारे में क्या सही है? सचेत और सुविचारित है या फिर स्वाभाविक और सुविचारित है? भाई स्वाभाविक तो है लेकिन कॉन्शियस नहीं है, ठीक है, यानी सुविचारित नहीं है। क्या है? स्वाभाविक है और अवचेतन में है या फिर भाषा प्रक्रिया है? तो बताइए क्या है? स्वाभाविक तो है लेकिन अवचेतन है। क्या है? अवचेतन, यानी सबकॉन्शियस है, कोई भी एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ते, सबकॉन्शियस है, ठीक है। और क्या है? नेचुरल है, सिंपल है, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर नाइन बताइए, भारत में अंग्रेजी के भाषा के अंग्रेजी भाषा के संदर्भ में क्या सही है बताइए। ये क्वेश्चन तो आता ही है हर बार, पेन नहीं चलेगा आज। <laughs> यह भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची की भाषाओं में से एक है, जो इंग्लिश है, इसके बारे में बताना है कि इंग्लिश का क्या दर्जा है, क्या स्टेटस है भारत में। यह भारत संघ की सह कार्यालयी भाषा है, या फिर सी ऑप्शन है यह भारत संघ की कार्यालयी भाषा है, यह संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त भाषाओं में से एक है। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा? भारत क्या स्टेटस है इंडिया में इंग्लिश का, क्या है? बी ऑप्शन ठीक होगा कि ये क्या है, भारत संघ की सह कार्यालय भाषा है, ठीक है। क्या है? भारत संघ की सह कार्यालय भाषा है, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। ये तो आपको ध्यान रहना ही चाहिए क्योंकि हाँ आता ही है हर बार, फिक्स है। क्वेश्चन नंबर टेन बताइए, माध्यमिक स्तर पर भाषा अधिगम में बोधगम्य निवेश, बोधगम्य निवेश क्या होता है? कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट, ठीक है।
कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट किसकी थ्योरी में आता है? ये क्रेशन की थ्योरी में आता है, स्टीफन क्रेशन की में। ये भी पूछ लेता है कि इनपुट वर्ड है या कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट है, किसने दिया है? स्टीफन क्रेशन ने। ठीक है, क्या होता है कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट? यानी बच्चे का क्या है, मैक्सिमाइज पोटेंशियल तक उसे लेके जाना, बच्चे को क्या है उसका लेवल थोड़ा सा बढ़ाना, बियॉन्ड करना, आगे लेके जाना, ठीक है, थोड़ा सा अप कर देना। बताइए, शिक्षार्थियों के स्तर से थोड़ा सा ऊंचे स्तर की प्रमाणिक पाठ्य सामग्री, या फिर बी ऑप्शन है विजय तेंदुलकर के किसी नाटक का सार संक्षेप, सी ऑप्शन है शिक्षार्थी के स्तर से थोड़ा सा नीचे के स्तर की प्रमाणिक पाठ्य सामग्री, या फिर डी ऑप्शन है शिक्षार्थियों के व्यवहारिक ज्ञान को अपनी समझ के आधार पर अध्यापक द्वारा विकसित कहानी। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा बोधगम्य निवेश के बारे में। देखो भाई, बोधगम्य निवेश क्या होता है कि स्तर थोड़ा सा ऊपर होना। ऊपर कैसे होगा भाई, हम क्या करें, शिक्षार्थियों की व्याकरण ज्ञान की उनकी समझ के आधार पर अध्यापक द्वारा विकसित कहानी बताएं तो उनका लेवल बढ़ेगा, या फिर स्तर को नीचे नीचे उनके निचले स्तर का प्रमाणिक पाठ्य सामग्री दें, यानी छोटी क्लासेस की बुक पढ़ाएं उन्हें, हैं, तो ये गलत बात है ना। या फिर विजय तेंदुलकर के किसी नाटक का सार बताना, तो इससे भी उनका मैक्सिमाइज पोटेंशियल नहीं होगा, उनका लेवल नहीं बढ़ेगा। लेकिन ये बात ठीक है कि स्तर में थोड़े से ऊंचे, मतलब एक पॉइंट अप ले सकें अगर ऐसा कंटेंट हम पढ़ाएं। यानी जैसे कि हम पढ़ते हैं सीडीपी के क्वेश्चन, अब सीडीपी में क्या होता है, कुछ तो इजी क्वेश्चन होते हैं, कुछ हार्ड होते हैं। कैसे पता चलता है हमें हार्ड है ये, भाई हम पढ़ते आते हैं, हमें पता लगता है कि ये हार्ड क्वेश्चन है, ये ईजी क्वेश्चन है। तो बच्चे को अगर ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन कराएंगे तो ईजी तो वो चुटकियों में कर देगा, है ना। क्योंकि उसका हमें हार्ड क्यों कराने हैं, क्योंकि उसका लेवल बढ़ाना है। कुछ भी एडवांस हम करा रहे हैं तो किस लिए करा रहे हैं, उसका लेवल बढ़ाने के लिए। तो क्या करना है, स्तर को थोड़ा सा ऊंचे स्तर का बच्चे को पढ़ाना है, ठीक है, जिससे कि उसका स्तर थोड़ा सा ऊपर हो जाए। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर इलेवन बताइए, शिक्षार्थी केंद्रित कक्षा कौन सी है? बच्चा बताइए, child centred education, child centred classroom, जिस कक्षा में अध्यापक निर्णय लेते हैं और आत्मनिर्भर होते हैं, यानी वो होती है चाइल्ड सेंटर्ड क्लासरूम, या लर्नर सेंटर्ड क्लासरूम जिसमें अध्यापक निर्णय लेते हैं और आत्मनिर्भर होते हैं, यानी टीचर क्या है, टीचर ही ले सारे फैसले। बी ऑप्शन है जिसमें अधिगम का समग्र उत्तरदायित्व अध्यापक पर होता है, भाई सारा उत्तरदायित्व अध्यापक पे होगा, तो ये क्या होगी, ये तो टीचर सेंटर्ड होगी, है ना। सी ऑप्शन है जिसमें विद्यार्थियों की बहुत कम संख्या पर ध्यान दिया जाता है और अधिकांश विद्यार्थियों की अनदेखी की जाती है, यानी क्या है, होता है, कम बच्चों पे ध्यान दिया जाता है कि सेलेक्टेड बच्चे ले लिए हैं, इतने दस बच्चे हैं बस इन्हीं पे ध्यान देना है, बाकी तो सारा कबाड़ है कि भाई तुम बिल्कुल पढ़ने में जीरो हो तो तुम्हारे पे ध्यान नहीं दिया जाएगा, तो ये भी गलत है भाई, है ना।
डी ऑप्शन है जिसमें शिक्षार्थियों के पूर्व ज्ञान और अनुभव को शामिल किया जाता है। तो वही तो लर्नर सेंटर्ड या फिर चाइल्ड सेंटर्ड क्लासरूम होता है जिसमें बच्चे को केंद्र में रखा जाता है, बच्चे को ध्यान में रखा जाता है, उसके पूर्व ज्ञान को जोड़ के नए ज्ञान के साथ जोड़ के पढ़ाया जाता है। भाई बच्चे के एक्सपीरियंसेस को ध्यान में रखा जाता है, उन्हें शामिल किया जाता है। तो यही ऑप्शन हमारा करेक्ट है, तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होता है। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भाषा शिक्षा में समावेशन से क्या आशय है? समावेशन यानी इंक्लूजन, ठीक है, इससे क्या मतलब है बताइए। इसमें शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं का ध्यान रखने के लिए अध्यापक व्यवहारिक युक्तियों को अपनाते हैं, या फिर इसमें विद्यालय शिक्षा के सभी घटक शामिल हैं जैसे कि बुनियादी संरचना यानी पूरा स्ट्रक्चर, आर्थिक संसाधन फाइनेंशियली स्कूल का, विद्यालय समुदाय या समुदाय का सर्जन यानी पूरी कम्युनिटी का सर्जन। तो भाई बच्चा तो इसमें कहीं भी शामिल नहीं हुआ। इसमें पारंपरिक कक्षा में नवीन तकनीकी से जुड़ी विधियों को प्रयोग में लाना यानी नए नए मेथड्स यूज, नई नई टेक्निक ले आए तो इंक्लूजन होगा। या फिर इसमें सामाजिक और अंतःक्रियात्मक दृष्टिकोण को संलग्न करते हुए भाषा शिक्षण की रूपांतरण दृष्टिकोण शामिल है। तो बताइए कौन सा एक मतलब होगा इंक्लूजन का, कौन सा एक ऑप्शन ठीक है भाई? इससे अच्छा ऑप्शन क्या होगा कि इसमें सामाजिक और बच्चे की क्या है अंतःक्रियात्मक दृष्टिकोण होना चाहिए, इसको संलग्न करते हुए यानी इसको रखते हुए क्या करना चाहिए, भाषा शिक्षण में रूपांतरण की दृष्टि होनी चाहिए। रूपांतरण यानी बच्चे के अकॉर्डिंग, जिससे बच्चे को फायदा हो, बच्चे की नीड्स को पूरा किया जा सके, जिस तरह का बच्चा हो उसे उसी तरह से केटर किया जा सके, वही तो इंक्लूसिव क्लासरूम होता है भाई। हर बच्चे की रेस्पेक्ट हो, हर बच्चे को स्वीकार किया जाए, किसी भी पृष्ठभूमि से अगर कोई बच्चा आ रहा है, चाहे वो गरीब परिवार से हो, चाहे उसकी कोई भी कास्ट हो, कुछ भी हो, हर बच्चे को क्या है स्वीकार करना, हर बच्चे की रेस्पेक्ट करना, उसकी भाषा की रेस्पेक्ट करना। तो इंक्लूजन के अंदर सब क्या है इंक्लूड हो जाते हैं सभी बच्चे, ठीक है, सभी बच्चों को एक समान देखना। तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ठीक है, आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बताइए भाषा अध्यापक शिक्षा यानी language education, language teacher education में विमर्श, चिंतन मनन यानी थिंकिंग, क्रिटिकल थिंकिंग से क्या तात्पर्य है बताइए। सचेत प्रायोगिक रूप से सिद्ध विचार या फिर मूल्यांकन और समस्या समाधान के वे पहलू जो नवीन अंतर्दृष्टि तथा समझ प्रदान करते हैं। भाई मूल्यांकन, इवैल्यूएशन के और प्रॉब्लम सॉल्विंग सॉल्विंग के वे पहलू जो क्या है नवीन अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं।
या फिर इसमें सामान्य संज्ञानात्मक योग्यताएं, कंठस्थीकरण और दोहराव आधारित अभ्यास शामिल हैं। बताइए अगर चिंतन मनन हो रहा है तो क्या उसमें याद हो रहा है, कंठस्थीकरण या दोहराव आधारित अभ्यास शामिल है? या फिर डी ऑप्शन है यह यह इस तरह की समझ है कि दिन प्रतिदिन के निर्णय किस तरह से क्रियान्वयन को प्रभावित करते हैं। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा चिंतन मनन के बारे में? भाई यही तो ऑप्शन ठीक होगा कि मूल्यांकन और समस्या समाधान के समस्या समाधान के वे पहलू जो नवीन अंतर्दृष्टि तथा अंतर्दृष्टि तथा समझ प्रदान करते हैं। यानी बच्चे की क्या है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप हो रही है, थिंकिंग स्किल डेवलप हो रही है, नवीन यानी क्रिएटिविटी डेवलप हो रही है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। इस तरह की समझ अगर विकसित हो रही है तो यही ऑप्शन बेस्ट है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा शिक्षा की अवधारणा नहीं है? बताइए कौन सी भाषा शिक्षा के अंदर नहीं आती, लैंग्वेज एजुकेशन के अंदर। चुनौतीपूर्ण अवधि की परिकल्पना यानी हाइपोथेसिस, क्रिटिकल हाइपोथेसिस। भाई ये हाइपोथेसिस नाम हमने कहाँ सुना है? इसमें स्टेफन क्रेशन की थ्योरी में पढ़ा है ना, पांच तरह के हाइपोथेसिस उन्होंने दिए हैं, ठीक है। तो ये भी भाषा शिक्षा के अंदर आता है। बोधगम्य निवेश यानी कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट, ये भी हमने सुना है। मस्तिष्क क्षति एवं नियंत्रण यानी मस्तिष्क कोई भी आघात, चोट लग रही है या फिर माइंड कंट्रोल, ये सुना है कहीं? या फिर सकारात्मक पुनर्बलन यानी पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। तो बताइए कौन से एक नहीं है, गलत पूछा है भाई। भाषा शिक्षा में हमने क्रिटिकल हाइपोथेसिस भी सुना है, बोधगम्य निवेश भी सुना है, सकारात्मक पुनर्बलन भी सुना है, लेकिन ये नहीं सुना है कि मस्तिष्क क्षति एवं नियंत्रण यानी क्या है, ब्रेन लेशन और कंट्रोल, ठीक है। तो यही ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कहती है, क्या कहती है एनईपी 2020? विद्यालय में अधिगम के लिए बहुभाषिकता होनी चाहिए, भाई ये तो कहती है, और भाषाओं की शक्ति आवश्यक है, यानी लैंग्वेज पावर क्या है, जरूरी है। बी ऑप्शन है आगे की शिक्षा को सहज बनाने के लिए विद्यालय के प्राथमिक चरण में माध्यमिक के रूप में अंग्रेजी भाषा हो, यानी स्टार्टिंग क्या है, अच्छा स्कूल का एनवायरनमेंट बनाने के लिए, सिंपल बनाने के लिए क्या हो, प्राथमिक चरण में माध्यमिक रूप में अंग्रेजी भाषा हो, यानी स्टार्टिंग में क्या है, स्टार्टिंग के मिड में जाके अंग्रेजी भाषा हो, इंग्लिश लैंग्वेज यूज करें मध्य में जाके। सभी भाषा अधिगम मातृभाषा में होना चाहिए, यानी जितनी भी लैंग्वेज लर्निंग हो रही है, जो भी पढ़ाया जा रहा है, सिर्फ मातृभाषा में ही होना चाहिए। या फिर बच्चों को अपनी रुचि के अनुसार उनकी अनेक भाषाएं सीखनी चाहिए, नहीं अपनी पसंद की भाषा ही सीखनी चाहिए। जो पूरा शेड्यूल है उस पर कोई ध्यान नहीं देना चाहिए। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा। भाई एनईपी ये थोड़ी कहती है कि जो बच्चे को पसंद है वही भाषा सिखाओ। अब बच्चा कह रहा है पूरी जिंदगी नहीं सीखनी मुझे तो इंग्लिश, तो ऐसे थोड़ी ना बच्चे की मर्जी ही चलेगी। भाई एनईपी ये थोड़ी कहती है, एनईपी तो यही तो कहती है कि बच्चे का बर्डन कम हो, बच्चे के अकॉर्डिंग चलो। अकॉर्डिंग का मतलब ये थोड़ी है कि बच्चा गलत बात मनवाए तो वो भी मानेंगे, हैं, ऐसे थोड़ी ना होगा। सभी सभी अधिकम क्या हो, मातृभाषा में हो, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। पूरा जीवन हिंदी पढ़ते रहेंगे तो बाकी सब्जेक्ट का क्या होगा, हिंदी में ही पढ़ेंगे जो मातृभाषा में ही पढ़ेंगे तो ये भी गलत है। तीनों ऑप्शन गलत है। फर्स्ट ऑप्शन ठीक है कि विद्यालय में क्या है, अधिगम के लिए बहुभाषिकता होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा भाषाएं होनी चाहिए और लैंग्वेज क्या है, पावर की तरह वर्क करें, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बताइए। अंततः इसके साथ इसके अलावा यह किसके उदाहरण है। देखो दोबारा क्वेश्चन बदल के आया है, क्वेश्चन बदल दिया, ऑप्शन वही रख दिए, तो ऐसे ही तो होता है, ऐसे ही अब की बार होगा शिफ्ट में। इसलिए तो एनालिसिस देखना बहुत ज़रूरी है। एनालिसिस आप ज़रूर देखना, मैं सारे शिफ्ट की एनालिसिस कराऊंगी, क्योंकि इससे क्या फ़ायदा मिलता है भाई। एक बच्चे ने दो क्वेश्चन चार क्वेश्चन बताए, सभी ने मिल के बता दिए, चलो तीस क्वेश्चन नहीं हुए तो बीस ही क्वेश्चन रह गए। अगर बीस क्वेश्चन आपने देखे और बीस में से दस भी आपको मिले तो कितना फ़ायदा होगा, है ना। क्योंकि क्या होता है शिफ्ट में ये क्वेश्चन की थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर देते हैं, कंसेप्ट वही रहता है, है ना। बस यही बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। बताइए अंततः इसके साथ इसके अलावा यह किसके उदाहरण है, बताइए। योजक उपकरण के यानी कोहेसिव डिवाइस के, संबद्धता के यानी कोहेशन के, शब्द संपदा के यानी वोकैब के, या फिर व्याकरण के क्षेत्र के। भाई अभी पीछे पढ़ के आए हैं, क्या है ये वर्ड, क्या है, सेंटेंस को पूरा करने का काम करते हैं, किसी भी सेंटेंस के बीच में आ जाते हैं, अंततः ये हुआ था वहां पे, कुछ भी मतलब। तो ये क्या है, योजक उपकरण का काम करते हैं, क्या है, कोहेसिव डिवाइस का काम करते हैं, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्या हम जानते हैं कि वास्तव में क्रिया कहाँ हो रही है, यानी एक्शन कहाँ हो रहा है? यह प्रश्न किसके लिए है, यानी हम कुछ भी पढ़ रहे हैं तो उसमें क्या हम जानते हैं कि एक्शन क्या हो रहा है, पूरा निष्कर्ष हम जानते हैं। तथ्यात्मक पठन के लिए यानी फैक्ट्स पढ़ने के लिए, या फिर निष्कर्ष निकालने से जुड़े पठन के लिए, या फिर सूचना दर्शाने के लिए, या फिर शब्द संपदा की जांच के लिए। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा, बताइए। क्या हम जानते हैं कि वास्तव में क्रिया कहाँ हो रही है, ये हमें पता हो, कुछ भी हम पढ़ रहे हैं तो ये क्या है, हम निष्कर्ष निकालने से जुड़े पठन के लिए हमें पता होना चाहिए। ये प्रश्न किसके लिए है, निष्कर्ष निकालने के लिए यानी इन्फ्रेंस के लिए है, इन्फ्रेंस के लिए यानी कंक्लूजन निकालने के लिए ओवरऑल कि क्या हो रहा है भाई पूरे चैप्टर में, क्या मतलब है इसका, यानी पूरा ओवरऑल कंक्लूजन निकालने के लिए। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के लिए आकलन का उदाहरण है? बताइए। असेसमेंट फॉर लर्निंग, असेसमेंट नहीं चलेगा पेन, असेसमेंट फॉर लर्निंग चल गया, यानी फॉर्मेटिव असेसमेंट, ठीक है भाई, हमने कितनी बार पढ़ा है ये, इसके कौन सा एक एग्जाम्पल है बताइए। वार्षिक परीक्षा या फिर मध्य सत्रांत परीक्षा या फिर पोर्टफोलियो सप्ताह में दिए जाने वाले प्रदत्त कार्य। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा। देखो मैं इस वर्ड को पूरा करने की कोशिश कर रही हूँ, ये हो नहीं रहा है, पेन नहीं चल रहा है। बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा। भाई असेसमेंट फॉर लर्निंग क्या होता है? फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होता है? फॉर्मेटिव असेसमेंट। फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होता है? क्लास के दौरान जो आकलन होता है, यानी ड्यूरिंग द क्लास जो होता है। अब चल गया, ड्यूरिंग द क्लास जो होता है, यानी क्लास भाई क्लास में कुछ भी पढ़ाया टीचर ने और साथ के साथ उसका आकलन कर लिया है, तो साथ के साथ कर रहे हैं, दो दिन बाद, चार दिन बाद, एक सप्ते में, महीने में, मानी मन मतलब क्या है कि हमें ऑप्शन के नज़दीक जाना है। भाई इसमें सप्ताह की जगह अगर सप्ताह से एक ऑप्शन और ऐड कर दिया जाता है कि सप्ताह में दिए जाने वाले प्रदत्त कार्य, अगर इसमें लिखा जाता है कि दो दिन में या रोज दिए जाने वाले प्रदत्त कार्य, तो हम उस ऑप्शन पे जाते हैं, क्योंकि जितना नज़दीक का आकलन होगा उतना ही बढ़िया होगा। भाई आज चैप्टर पढ़ाया, आज ही मैडम ने क्या है सारा कुछ पूछ लिया कि इस चैप्टर में क्या है बताओ, और बच्चे को नहीं आया तो साथ के साथ दोबारा बता दिया, तो वो क्या हुआ, साथ के साथ आकलन हो गया, यानी अधिगम के लिए आकलन हो गया, है ना। तो क्या है, ऑप्शन को इसी तरह से हमें ध्यान में रखना है। इसमें क्या है, सबसे अच्छा ऑप्शन यही है कि सप्ताह में दिए जाने वाले प्रदत्त कार्य, यानी सबसे पहले आकलन तो इसी में ही होगा। भाई पोर्टफोलियो तो कुछ महीने की फाइल वगैरह पूरा रिकॉर्ड होता है, मध्य यानी ये तो हाफ ईयरली एग्जाम हो गए एक तरह से है, और फाइनल एग्जाम ये क्या है, ये दोनों तो सम्मेटिव के अंदर आ गए, सम्मेटिव के अंदर आ गए, ठीक है। तो एक ही ऑप्शन हमारा बचता है, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, बताइए क्वेश्चन नंबर 19, मिश्रित अधिगम कौन सा है, यानी जिसे क्या बोलते हैं, ब्लेंडिंग लर्निंग। बताइए। व्याकरण, अनुवाद विधि और संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण का मिश्रण, यानी क्या है, ग्रामर का और ग्रामर ट्रांसलेशन का या कम्युनिकेटिव मेथड का क्या है मिक्स कर दें तो मिश्रित अधिगम होगा। या भाषा शिक्षण के लिए दो ऐप के मिश्रण, ऐप यानी वही वाला ऐप जो हम डाउनलोड करते हैं, दो ऐप को मिला के मिश्रित अधिगम होगा। एक ही कक्षा में दो भाषाएं सीखने का प्रयोग, या फिर पारंपरिक अधिगम और वेब आधारित ऑनलाइन उपागम का मिश्रण। भाई हम इंग्लिश की क्लास में तीन दिन से पढ़ रहे हैं कि क्या है ब्लेंडिंग क्या होता है कि भाई ऑनलाइन को और ऑफलाइन को जब मिला देते हैं तो वो क्या हो जाती है, ब्लेंडिंग लर्निंग हो जाती है। यानी पारंपरिक अधिगम यानी ट्रेडिशनल लर्निंग और वेब आधारित यानी ऑनलाइन लर्निंग क्या है, दोनों को अगर मिक्स कर देंगे तो क्या बनेगा, मिश्रित अधिगम। तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। जैसे कि आप ऑनलाइन पढ़ रहे हैं और फिर क्या है कॉलेज, जैसे मैं मैं सोच रही हूँ कि मैं बीएड का स्टार्ट करूँ, तो बीएड का आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं और कॉलेज में भी पढ़ रहे हैं, तो क्या है दोनों जब हो जाएंगे तो क्या हो जाएगी, ब्लेंडिंग हो जाएगी। जब आपको वहाँ कुछ समझना है तो आप मेरे पास पढ़ लें, मेरे पास समझना है तो क्लास में पढ़ लें, तो ये क्या होता है, ब्लेंडिंग। और वैसे अच्छा भी है ये तरीका, तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है, बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भाषा जागरूकता के बारे में क्या सही है? बताइए लैंग्वेज अवेयरनेस के बारे में कौन सा एक ठीक है? इससे संज्ञानात्मक रूप में लाभ है कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है, इससे किसी प्रकार का कोई लाभ नहीं है, अगर भाषा की अवेयरनेस होगी या फिर ज़्यादा से ज़्यादा भाषा होंगी तो इसका कोई लाभ नहीं होगा। यह भाषा की व्याकरण को जानता है, ग्रामर को जानता है, या निर्धारित अवधारणा है। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक होगा? भाई भाषा जागरूकता जो होती है इससे क्या होती है, संज्ञानात्मक विकास होता है, यानी हमारा संज्ञानात्मक रूप से लाभ होता है, कुछ ना कुछ हमारी मेंटली डेवलप ही होता है। भाई हम जितनी ज़्यादा अवेयर होंगे हमारा दिमाग उतना ही खुलेगा, उतना ही ज़्यादा हम सीखेंगे, है ना, दिमाग बढ़ेगा। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है। तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, स्कोर तो आप बताएंगे नहीं, दो बच्चे इस, दो हमारे लर्नर हैं वही स्कोर बताते हैं, एक तो शैम है और क्या निशी, वो बताती हैं स्कोर, बाकी आप लोग तो बताते नहीं है, बताएंगे तो मैं कल आपका भी नाम लूँगी, ठीक है। तो बस आज इतना ही रखते हैं, बाय बाय, टेक केयर, बने रहिए, मुस्कुराते रहिए, और सबसे बड़ी बात है कि प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस कैसे करनी है आपको, सिस्टम पे करनी है, लैपटॉप पे या फिर कंप्यूटर पे, ठीक है, जिससे कि आपको एग्जाम में दिक्कत ना हो। अब ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं बचा है, जिनका, जिनकी सिटी अलॉट हो चुकी है वो तो प्रैक्टिस करें कंप्यूटर पे ही, ठीक है। जिनका लास्ट में है उनका तो कोई बात नहीं भाई, दस दिन भी अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे तो भी काम चल जाएगा। देखो भाई हर किसी के पास लैपटॉप भी नहीं होता, मैं तो बिल्कुल डाउन टू अर्थ सोचती हूँ कि गांव के भी बच्चे हैं जिनके पास नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सभी के ही पास है, भाई नहीं है तो फिर बुक से ही कर लो, कोई बात नहीं, ठीक है। अपने अंदर इतने गट्स होने चाहिए कि पेपर में जाके कर लें, है ना। Bye bye, take care.